नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे आलू से बहुत ही चटपटा और टेस्टी नाश्ता, जिसे आप बहुत ही जल्दी कभी भी बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो आप हमारी रेसिपी को लाइक भी कर सकते हैं। दो मीडियम साइज के हमने यहाँ पे आलू लिए हैं, तो इन्हें हमने पहले से ही छील लिया था। अब हम इन्हें काट लेंगे। तो बीच से पहले हम इस तरह से काट लेते हैं और फिर इन्हें हम लंबे लंबे साइज का काट लेंगे। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे, ना ही बहुत ज़्यादा पतला। इस तरह से हम सारे आलू काट कर तैयार कर लेंगे। आलू हमने काट लिए हैं तो इनको धुलकर निकाल लेते हैं। आलू को हम साइड रखेंगे और एक बाउल ले लेंगे। इसमें डाल देंगे आधे कप गेहूं का आटा, साथ में हम डाल देंगे आधे कप बेसन, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच कुटा हुआ लाल मिर्च डालेंगे और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे खाने वाला सोडा एक चुटकी, बस हमें एक पिंच ही इसे डालना है। आप इसकी जगह एक छोटी चम्मच तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप सोडा ना डालना चाहें। सारी चीज़ों को हमने मिला लिया है। पानी की सहायता से इसका एक घोल तैयार करेंगे, जैसे भजिया पकौड़े के लिए करते हैं ठीक उसी तरह। बहुत ज़्यादा पतला घोल नहीं बनाएंगे। इस तरह से हम घोल को तैयार कर लेंगे। ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी डालते जाएंगे और घोल को बना लेंगे। और देखिए घोल बनकर तैयार हो गया है, तो इसे साइड रख देते हैं और नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। दस से पंद्रह मिनट हमने इसे साइड रख दिया था। अब हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है और जो आलू है उनको हम डिप करेंगे। तो बहुत ज़्यादा डिप नहीं करना है हमें, बस इसको निकाल कर इसका एक लेयर आनी चाहिए बेसन की, बस इतना ही डिप करना है। इस तरह से हम डिप करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं लगाएंगे और पूरा बेसन इस तरह से निकाल देंगे। और इसी तरह से हम कढ़ाई में एक एक करके आलूओं को डालते जाएंगे।
आलू का कोई भी नाश्ता हो, चटपटा बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में, इसलिए मैं बिल्कुल नई रेसिपी लेके आई हूँ आलू के चटपटे नाश्ते की। रेसिपी पसंद आने पर आप हमारी रेसिपी को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी कैसी बनी। और इनको हम मीडियम आंच में कलर चेंज होने तक तलेंगे, जब तक कि इनका अच्छा सा कलर ना आ जाए। और देखें इनका कलर चेंज हो गया है, बहुत ही बढ़िया कलर आया है, एकदम क्रिस्पी दिख रहे हैं। तो इनको निकाल लेते हैं। और बाकी के भी आलू हम इसी तरह से तलने के लिए डाल देंगे। और नाश्ता बनकर तैयार है, बहुत ही बढ़िया बनके है, बनके तैयार है। और बाकी के आलू भी हमने इसी तरह से डालना है। बस बेसन में हम डिप करेंगे, एक्स्ट्रा बेसन निकाल देंगे उसी पे और बस इसे डालते जाएंगे। रेसिपी पसंद आए तो आप हमारी रेसिपी को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं और नई नई रेसिपी के साथ।